हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस informative ट्रेनिंग वीडियो में। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कॉल किया और कई लोगों ने मुझे मेल किया और एक सवाल किया कि सर आप बहुत सारी बिजनेस पर ट्रेनिंग्स देते हैं, लेकिन हम लोग जॉब में हैं या कई लोग जिन्होंने अपने जीवन में कभी बिजनेस नहीं किया, आप हमें बताएं कि बिजनेस का पहला स्टेप क्या होगा, बिजनेस की शुरुआत कैसे की जाए। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो भी बिजनेस आप अपनी लाइफ में करना चाहते हैं उसकी शुरुआत कैसे करें, उसका Startup कैसे करें। ये बहुत बड़ा सवाल उन लोगों के लिए है जिन्होंने अपने जीवन में कभी कोई बिजनेस नहीं किया या जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा जॉब में निकाल दिया। तो फ्रेंड्स, भारत जैसे देश में हम में से बहुत सारे लोगों में एक बहुत बेहतरीन और सफल बिजनेसमैन छुपा होता है, लेकिन हम कभी भी इस छुपे हुए बिजनेसमैन को पहचान नहीं पाते। लेकिन जिस दिन हमें समझ में आता है कि मैं अपने बिजनेस में अपना करियर बेहतर बना सकता हूं, तो उस दिन से आपके अंदर बिजनेस करने की आत्मशक्ति पैदा होती है। बिजनेस शुरू कैसे किया जाए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि भारत जैसे विकासशील देश में best trainer और कंसल्टेंट जो आपको आपके बिजनेस को स्टेप बाय स्टेप पूरा बताए, इसका बहुत बड़ा अभाव है। इसीलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं कि बिजनेस का शुभारंभ कैसे किया जाए। फ्रेंड्स, बिजनेस तीन तरह के होते हैं, manufacturing, trading and service provider. यदि आप किसी भी वस्तु का निर्माण करते हैं, किसी भी वस्तु को बनाते हैं, तो आपका बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आता है। और यदि आप दूसरे लोगों से चीजें खरीद कर आगे बेचते हैं तो आपका बिजनेस ट्रेडिंग बिजनेस कहलाता है। और यदि आप सेवाएं प्रदान करते हैं तो आप सर्विस इंडस्ट्री में कहलाते हैं। किसी भी कंपनी का निर्माण करने के बहुत अलग-अलग प्रारूप होते हैं। आज हम बात करेंगे कि बिजनेस के प्रारूप किस तरह से कंपनी के रूप में बनाए जाते हैं। नंबर वन, प्रोप्राइटरशिप कंपनी, मतलब एकल स्वामित्व व्यापार, जहां पर एक व्यक्ति अपने द्वारा लगाई हुई पूंजी से अपना बिजनेस करता है और प्रॉफिट या लॉस कमाता है। सोल प्रोप्राइटरशिप में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी आप सोल प्रोप्राइटरशिप बनाना चाहते हैं तो आपका खुद का पैन कार्ड उसमें इस्तेमाल होता है, मतलब आपकी आइडेंटिटी को आपके बिजनेस से अलग नहीं किया जा सकता। बिजनेस का जो दूसरा प्रारूप होता है वह होता है पार्टनरशिप। और साझेदारी दो तरह से होती है, एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप और एक non registered partnership. That's means partnership is the relation between two और more than two person who are agree to start up a business with investment और ready to share profit in equal और प्रोपोर्शनेट रेशियो। साझेदारी का मतलब है जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में मिलकर किसी बिजनेस की स्थापना करते हैं तो वो लोग साझेदार कहलाते हैं। और साझेदारी फर्म में उनका दायित्व कभी भी सीमित नहीं होता, सभी पार्टनर्स का दायित्व असीमित होता है। बिजनेस का तीसरा प्रारूप है एलएलपी, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, मतलब आप अपनी पार्टनरशिप के परसेंटेज को निर्धारित कर सकते हैं कि कौन से पार्टनर की देनदारी कितने प्रतिशत होगी, लाइक 50-50, 60-40, 70-30, और जिस रेशो में भी आपने पूंजी अपने पार्टनर के साथ लगाई है आप एलएलपी के माध्यम से अपनी फर्म का निर्धारण कर सकते हैं। The next step that is private limited company. एक वो कंपनी जो भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत रजिस्टर्ड होती है, उस कंपनी को कॉर्पोरेट कंपनी भी कहा जाता है। और किसी भी कॉर्पोरेट कंपनी में कम से कम दो डायरेक्टर और मैक्सिमम कितने भी डायरेक्टर्स हो सकते हैं, that is known as private limited company. Private limited company क्यों बनाई जाती है? क्योंकि जब बहुत सारे लोग मिलकर एक बिजनेस करना चाहते हैं तो हर व्यक्ति द्वारा लगाई गई पूंजी उसके द्वारा लगाई गई पूंजी के अनुपात में उसके ऊपर जिम्मेदारी और देनदारी होती है। Like if there are three partner there can be ratio 60, 30 and 10। ये निर्भर करता है इस बात पर कि आपने कंपनी में कितना प्रतिशत पूंजी लगाई है। जितना प्रतिशत पूंजी आपने बिजनेस में लगाई होगी उतनी ही लायबिलिटी आपके ऊपर होगी। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की एक खास विशेषता यह भी है कि बहुत सारे लोगों की क्रेडिबिलिटी बहुत स्ट्रांग हो जाती है क्योंकि वह कंपनी प्राइवेट लिमिटेड होती है। कंपनी का तीसरा प्रारूप पब्लिक लिमिटेड कंपनी, और in other words you can say limited company. एक ऐसी कंपनी जो अपनी कंपनी का शेयर किसी भी व्यक्ति को बेचकर कंपनी में पूंजी एकत्रित कर सकता है, तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी भी बिजनेस का एक प्रारूप है। इसके अलावा जब बहुत सारी कंपनीज मिलकर आपस में बिजनेस करती हैं तो उन, उस बिजनेस को जॉइंट venture business कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, ए एक कंपनी है, बी एक कंपनी है, लेकिन किसी इंडिविजुअल प्रोजेक्ट को लेकर ए और बी दोनों मिलकर एक साथ काम करती हैं तो उन दोनों की जो पार्टनरशिप होगी उसको जॉइंट venture कहा जाएगा। उदाहरण के रूप में आप समझ सकते हैं कि दिल्ली में विद्युत विभाग को पहले डेसू कहा जाता था और जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका प्राइवेटाइजेशन किया तो टाटा को उसका एक शेयर फॉरवर्ड कर दिया और टाटा और गवर्नमेंट दोनों मिलकर उस विद्युत कंपनी को चलाने लगी, जिसको हम जॉइंट venture कंपनी कहते हैं। आज बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को करने के लिए अलग-अलग तरह की कंपनीज आपस में मिलकर एक प्रोजेक्ट के लिए काम करती हैं और जैसे ही वो प्रोजेक्ट पूरा होता है ऑटोमेटिकली वो पार्टनरशिप डिसॉल्व हो जाती है। H U F, Hindu undivided family. हम में से बहुत सारे लोग अपनी फैमिली में ही बिजनेस करते हैं, तो फैमिली के जितने लोग होते हैं उन सभी को मिला के एक कंपनी की स्थापना करते हैं जिसे हम एच यू एफ कंपनी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कंपनी के प्रारूप हैं कि किसी भी बिजनेस को जब शुरू करना हो तो हम इन प्रारूप में अपने बिज़नेस की स्थापना कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बिज़नेस कैसे शुरू किया जाए इसकी पूरी एक सीरीज हम लोग लेकर आ रहे हैं और पहली सीरीज में हमने बात की कि कंपनी का प्रारूप क्या होता है। दूसरी सीरीज में हम बात करेंगे कि कंपनी का जो प्रारूप है उसमें किस कंपनी को बनाने में क्या लाभ और क्या हानियां होंगी। तीसरी सीरीज में हम बात करेंगे कि अलग-अलग कंपनी के प्रारूप में हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कौन-कौन से सर्टिफिकेट्स, कौन-कौन से लाइसेंस, कौन-कौन से नंबर्स हमें लेने होते हैं और उसके बाद हम उस इंडस्ट्री में बिजनेस शुरू कर सकते हैं। यदि आप मेरी कोई भी informative वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो मेटास क्लब के इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य लिखें। अपने राज्य में ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराने के लिए या लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करने के लिए मेरी टीम को कांटेक्ट करें।